सीरियल दालचीनी में दालचीनी देवी माँ से प्रार्थना करती है और तेज को फ़ोन करती है कि पार्सल भिजवा दिया नहीं, वह कहता है पहुँचने वाला ही होगा, मैंने भिजवा दिया है। तभी आ जाता है पार्सल और वह मिल जाता है राजरानी को। जब वह उसे खोल कर देखती है तो चौंक जाती है, उसमें एक चिट्ठी होती है और एक लॉकेट होता है, लिखा होता है कि मैं तुम्हें अपने हाथों से इसे पहनाऊँगा और यह देखकर वह बहुत घबरा जाती है। वह सोचती है कि मैं इसे अपने हाथों से बर्बाद कर दूँगी, ख़त्म कर दूँगी और बहुत ज़्यादा डर जाती है। दालचीनी सोचती है, ये क्या हो गया, मैंने तो सरप्राइज़ देना चाहा था। छत पर चली जाती है उसी लॉकेट को लेकर और उसे ज़मीन पर रख देती है और कहती है, मैं इसे तोड़ तोड़ कर बर्बाद कर दूँगी और चिट्ठी को भी फेंकने की कोशिश करती है। सोचती है, मैं इसे फाड़ दूँगी और उसे मरोड़ कर फेंक देती है। और दालचीनी यह देखकर परेशान है कि माँ जी को तो खुश होना चाहिए, वह इतनी दुखी और घबराई हुई क्यों है इस चिट्ठी को देखकर। वह चिट्ठी फेंकती है, तभी उसके पति आ जाते हैं और उन्हें वह चिट्ठी मिल जाती है। वह कहते हैं, ये चीज़ तुम्हारे हाथों कैसे लगी, यह तो मेरी निशानी है, इसी के सहारे मैं ज़िंदा हूँ अभी तक, तुम्हें यह कैसे मिल गई। वह उन दोनों चीज़ों को उठाते हैं और कहती है कि राजरानी, मुझे कुछ नहीं जानना, कोई सवाल जवाब नहीं पूछना है और ना सुनना है ना जवाब देना है, क्योंकि आपने मुझे कभी पूरा प्यार नहीं दिया, आधा ही प्यार मिला है और मेरे बारे में आपने कभी नहीं सोचा। उसका पति कहता है कि तुम इसके लायक ही नहीं हो और फिर बाद में उसे लगता है कि नहीं, मैंने बहुत गलत बोल दिया। राजरानी कहती है, मेरी गलती यही है कि मैं आपकी पत्नी हूँ। फिर वह उससे कहता है कि मैं तुमसे माफ़ी माँगता हूँ, मुझे एहसास है कि मैंने तुम्हारे साथ गलत किया है और तुम्हारे बारे में आज तक नहीं सोचा है। दालचीनी सोचती है कि चलो कुछ तो अच्छा हुआ, कम से कम इन दोनों के बीच में झगड़ा खत्म हो गया, जो इन दोनों के बीच में दरार थी, मिसअंडरस्टैंडिंग थी, वह दूर हो गई और राजरानी बहुत रोती है और दुखी हो जाती है। यहाँ दालचीनी खुश है कि मैंने कुछ अच्छा काम कर दिया, हाथ जोड़कर माफ़ी मांगते हैं दालचीनी के ससुर।